तो गाइज़ अगर आप भी एक कंटेंट Creator हैं तो आपको लाइट की अहमियत पता होगी, क्योंकि लाइट से ही जो हमारी वीडियोस हैं उसकी क्लैरिटी बढ़ती है। एंड अगर आप एक लाइट लेने की सोच रहे हैं तो अभी हमने इनकी amaran की जो 150C है उसका वीडियो दिया था। अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप उस लाइट के ऊपर जा सकते हैं। बट अगर आपका बजट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, थोड़ा हायर साइड पे है और आप बेटर लाइट लेना चाहते हैं, देन हमारे पास आज है इनकी amaran की 300C, जो कि 300 वाट की लाइट है। और भाई ये लाइट होने वाली है क्रेजी। सो, अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो amaran जो है वो अपर्चर जो ब्रांड आता है उनका सिस्टर कंसर्न ब्रांड है। एंड ये स्पेशली जो ब्रांड है वो आपके कंटेंट क्रिएटर्स के लिए जो प्रोडक्ट्स है वो बनाता है, क्योंकि जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी रीजनेबल प्राइस के अंदर है। सो, कैसे प्रोडक्ट है, क्या क्या फीचर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं, क्या आपको प्रोडक्ट लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। डब्बा खोल लेते हैं। ओके, सो सबसे पहले ऊपर की पैकिंग है, ये एक एरिया बना हुआ है, इसको हमने सीधा ऐसे कर देना है। एंड ये जो आपका ऊपर का पेपर है ये इसके बाद कभी काम नहीं आने वाला, तो इसको आप रख दीजिए बिल्कुल साइड पे। सो, सबसे पहली चीज़ आप यहाँ पे चेकआउट करेंगे, हमें इसके लिए कैरिंग केस मिल जाता है जो कि काफ़ी एकदम स्टडी है। स्टायरोफोम का पूरा का पूरा केस है एंड अच्छे खासे बिल्ड के अंदर जो है स्टायरोफोम हमें यहाँ पे मिल जाती है। uh, दूसरी चीज़ हमें यहाँ पे कैरी करने के लिए एक हैंडल जो है वो मिल जाता है, जिससे आप अपना जो भी लाइट है, जो भी सामान है उसको एक जगह से दूसरी जगह आसानी से लेके जा सकते हैं। बाकी इसमें आपकी एक ही लाइट आती है, तो अगर आप मल्टीपल लाइट्स लेके जा रहे हैं तो उसके लिए अलग बैग्स आते हैं, अलग कैरिंग केस आते हैं, तो आप उनके ऊपर भी स्विच कर सकते हैं। बाकी हमारे पास यहाँ पर लॉक सिस्टम है एंड जैसे ही आप यहाँ पे लॉक को खोलते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा जो सेटअप है वो पूरा का पूरा खुल जाता है। एंड सेटअप खुलने के बाद कुछ ऐसा सा हमारा पूरा जो लाइट का सेटअप है वो हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लाइट मिल जाएगी, यहाँ पे आपको जो रिफ्लेक्टर है वो मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपको जो केबल है वो मिल जाएगी, जिससे आप अपनी जो लाइट है उसको कनेक्ट करने वाले हैं। सो एक एक करके मैं आपको सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको रिफ्लेक्टर दिखा देता हूँ। कुछ रिफ्लेक्टर की क्वालिटी आपको इस तरीके की यहाँ पे मिलने वाली है। बेसिकली यहाँ पे दो कलर के ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। सो 150C में हमने इनका वाइट दिखाया था और एक है हमारे पास यहाँ पे ब्लैक। सो uh, दोनों ही कलर वेरिएशंस आपको 300C में भी मिल जाएंगे एंड 150C में भी मिल जाएंगे। ओके नेक्स्ट थिंग हम यहाँ पे लाइट निकाल देते हैं। ओके सो लाइट की लुक कुछ आपको इस तरीके की मिलने वाली है। 300C साइज ऑलमोस्ट सेम है 150C के मुकाबले एंड सेम uh, वही पूरा का पूरा सेटअप uh, जो 150C का है वही सेम चीज़ें आपको यहाँ पे 300C में भी मिल रही हैं। बट ये है कि यार वो 150 वाट थी और ये यहाँ पे आपको 300 वाट मिल रही है। सो, जिन लोगों ने नहीं देखी वो डेढ़ सौ वाट वाली वीडियो, वन फिफ्टी सी वाली वीडियो, वो इस वीडियो को देख सकते हैं एंड उससे आपको पता भी चल जाएगा। सो, सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे लॉक मैकेनिज्म मिल जाता है, जिसको आप लॉक करके जो नीचे हमारे पास सैंड के साथ अटैच करने के लिए नीचे एरिया दे रखा है उसको आप यहाँ पे टाइट या लूज कर सकते हैं। बाकी इधर की तरफ हमारे पास रोटेटर है, जिससे हम जो स्टैंड है उसके साथ हमारी लाइट जो है उसको लॉक कर सकते हैं। प्लस साथ के साथ हमें यहाँ पे अम्ब्रेला का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो अगर आप अम्ब्रेला इस्तेमाल करना चाहते हैं लाइट के आगे डिफ्यूजन के लिए तो वो वो भी आप यहाँ पे इसके साथ अटैच कर सकते हैं। पीछे की तरफ हमें हैंडल्स दे रखे हैं, जिससे आप लाइट को ऊपर या नीचे की तरफ अगर मूव करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से पकड़ के इजीली कर सकते हैं। सबसे बेस्ट पार्ट इसका ये है कि Bowens Mount का सपोर्ट जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो मोस्टली Bowens Mount के ही अडाप्टर्स जो हैं वो आपको ज़्यादातर जो सॉफ्ट बॉक्सेस होते हैं, जो आपके डोम डिफ्यूजर्स होते हैं या जितनी भी अटैचमेंट होती हैं वो आपको Bowens Mount के ही मिलते हैं। तो वो सारी की सारी आपकी इस लाइट के साथ यहाँ पे अटैच जो है वो हो जाएगी। तो लाइट के और फीचर्स के बारे में थोड़ा आगे चल के बात करते हैं। बाकी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो हमें एक पावर कॉर्ड जो है वो मिल जाती है एंड साथ के साथ हमें एक काफ़ी ह्यूमंगस, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो भाई 7.5 एम्पेयर्स का 48 वोल्ट्स का जो है हमें यहाँ पे चार्जर जो है वो देखने को मिल जाता है। एंड ब्रिक देखो यार, काफ़ी अच्छी खासी बड़ी ब्रिक है। एंड साथ के साथ इस ब्रिक को टांगने के लिए हमें कुछ ऐसा सा स्ट्रैप जो है वो भी मिल जाता है जिसको आप इजीली टांग सकते हैं, तो आपकी ब्रिक जो है वो कहीं पे लटकेगी नहीं, मतलब कहीं पे बीच में फंसेगी नहीं, तो इससे ये क्या है सेफ रहता है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया जो है वो हमें यहाँ पे मिल जाती है। ओके, सो अब बात कर लेते हैं लाइट फिक्सिंग की। तो हमारे पास यहाँ पे स्टैंड है एंड सीधा का सीधा आपने इसको इस तरीके से प्लेस कर देना है। पीछे जो हमारा लॉक सिस्टम दे रखा है उसको आपने लूज कर देना है ताकि ये आपका प्रॉपरली लाइट जो है वो फिट आ जाए। अब आप देखेंगे प्रॉपरली यहाँ पे एडजस्ट हो गया एंड हम इसको यहाँ से कर लेंगे टाइट ताकि जो हमारी लाइट है वो फिर कहीं से निकलने वाली नहीं है। तो कुछ इस तरीके का लुक जो है वो आपको यहाँ पे 300C का देखने को मिल जाएगा। ओके गाइस, हमारी जो लाइट है वो यहाँ पे हो गई है कनेक्ट एंड ये सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट के ऊपर चल रही है। हमारी बाकी सारी लाइटें जो है वो बंद हो चुकी हैं। सिर्फ और सिर्फ ये आप पीछे की तरफ चेकआउट करोगे तो ये जो बैकड्रॉप पे हमारे कलर्स आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ये जो लाइट्स हैं वो चल रही हैं साथ में। एंड हम जो लाइट है उसको पूरा का पूरा कंट्रोल करने वाले हैं इसी के एप्लीकेशन से। तो इसमें आपको साइड ऐप आता है जिसमें आप जितनी भी आपकी amaran की लाइट्स हैं उनको एक साथ या इंडिविजुअली आप कनेक्ट करके अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं, आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। बाकी ये जो हमारी दोनों तरफ लाइट्स जल रही हैं ये भी amaran की 150C हैं। तो अभी एक साथ सारी लाइटों को भी एक साथ कंट्रोल करके मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बिना किसी सॉफ्ट बॉक्स के जो लाइट का थ्रो है वो दिखाने वाला हूँ। तो this is at one percent, ये आ गया हमारा 16% के ऊपर थ्रो एंड 16% के ऊपर आप देख सकते हो अभी बिल्कुल लाइट नहीं थी एंड कितना जो ब्राइटनेस है वो हमें यहाँ पे मिल गई है। एक बार इसको फोर्टी परसेंट पे ले जाते हैं तो this is actually forty percent and fifty six hundred kelvin के ऊपर हम यहाँ पे चल रहे हैं, जिसमें हम कोई भी सॉफ्ट बॉक्स का इस्तेमाल यहाँ पे अभी नहीं कर रहे हैं। एंड uh, और अगर ऊपर लेके जाऊँ तो मैं that is the seventy three percent and आप देखेंगे कितना ज़्यादा ओवर एक्सपोजर जो है वो यहाँ पे हो गया। कैमरा सेटिंग की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ वो सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड I S O के ऊपर जो है हमारा यहाँ पे कैमरा चल रहा है वन पॉइंट एट एफ के ऊपर। एंड आप देख सकते हैं कि 300 वाट काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होने वाली है और ये अभी सिर्फ 200 वाट के ऊपर चल रहा है। सो, इसको फुल हंड्रेड परसेंट पोटेंसिटी पे कर देते हैं। So this is actually hundred percent and आप देखेंगे कि कितना ज़्यादा ओवर एक्सपोजर जो है वो हमारा यहाँ पे हो गया, क्योंकि सॉफ्ट बॉक्स नहीं है, डायरेक्टली जो लाइट है वो हमारे पे आ रही है। एंड सॉफ्ट बॉक्स की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यूजुअली अगर आप 300 सी ये जो लाइट ले रहे हैं तो इसके लिए अगर आप 90 या 120 वाला सॉफ्ट बॉक्स लेते हैं तो वो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। सो, uh, हमारे पास है यहाँ पे अपर्चर की तरफ से आने वाला इनका 90। सो, इसमें आपको डिफ्यूज़र हो गया, आपके ग्रिड हो गया, वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं। एंड ये आपका कुछ इस तरीके से सेट होने वाला आपका जो सॉफ्ट बॉक्स है वो होता है। तो ये लॉक सिस्टम पे चलता। तो इसको एक बारी फटाफट से खोलते हैं, अपनी लाइट के ऊपर सेट करते हैं एंड आपको जो लुक है सॉफ्ट बॉक्स के साथ वो दिखाता हूँ। बाकी इसका भी बाइंग लिंक मैं आपको दे रहा हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन पे, जहाँ से जाके आप इसको परचेज कर सकते हैं, क्योंकि भाई इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आपने ये प्रोडक्ट ले लिया तो you gonna love the product. क्योंकि हमारा सॉफ्ट बॉक्स जो है वो यहाँ पे फिट हो गया है एंड आप जो यहाँ पे थ्रो देख रहे हैं ये आ रहा है सॉफ्ट बॉक्स के साथ। अभी हम यहाँ पे फिफ्टी परसेंट पे चल रहे हैं। मैं साथ के साथ जो हमारा एप्लीकेशन है उसकी वर्किंग भी आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके। तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप ब्राइटनेस कम या तेज करना चाहते हैं तो वो आप डायरेक्टली यहीं से ही कर सकते हैं। तो this is at seven percent, this is at forty percent, ये हमारा आ जाता है सिक्सटी फोर परसेंट पे और ये हमारी आ जाती है फुल हंड्रेड परसेंट के ऊपर ब्राइटनेस, जो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। एंड जैसे मैंने बोला कि सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड I S O के ऊपर चल रहा है और उसके हिसाब से एक सिंगल लाइट से ही इतनी ब्राइटनेस जो आपको मिल रही है, भाई ये काफ़ी ज़्यादा सही हो जाती है। साथ में हमें यहाँ पे क्वार्टर का ऑप्शन मिल जाता है, हाफ का ऑप्शन मिल जाता है एंड फुल का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप twenty five percent, fifty percent and hundred percent पे डायरेक्टली स्विच कर सकते हैं। सीसीटी की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास स्टैंडर्ड का ऑप्शन है। स्टैंडर्ड में आप देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड कैल्विन से लेके ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव हंड्रेड कैल्विन तक का ऑप्शन है, जो कि आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। बट अगर आप इसी को एक्सपैंड के ऊपर लेके जाते हैं तो एक्सपैंड के अंदर हमारे पास और भी, अ, सीसीटी के ऑप्शन आ जाते हैं। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से और नीचे जाके फिफ्टीन हंड्रेड कैल्विन पर चले जाते हैं, जिसकी लुक आप यहाँ पे चेकआउट करोगे एकदम येलो स्टोन लाइक, बिल्कुल वो जो सनलाइट वाला इफेक्ट देना हो ना, डूबता हुआ सूरज का ऐसा कुछ देना हो तो भाई वो बढ़िया तरीके से यहाँ पे होने वाला है। एंड ये हंड्रेड परसेंट के ऊपर इसकी, अ, फिफ्टीन हंड्रेड कैल्विन की लाइट है एंड ये हम मैक्सिमम लेके जा सकते हैं बीस हज़ार कैल्विन तक। तो ट्वेंटी थाउजेंड कैल्विन आप समझ सकते हो कि कितनी ज़्यादा एकदम ब्लू स्टोन के अंदर जो है हमारी लाइट यहाँ पे पहुंच जाती है। प्लस हमारे पास डेडिकेटेड ऑप्शन है thirty two hundred kelvin, four thousand kelvin and fifty six hundred kelvin, जो एक नॉर्मल फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए यहाँ पे यूज होता है। प्लस हमारे पास ग्रीन और मेजेंटा टिंच का भी ऑप्शन है, जो कि आप सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड पे इस्तेमाल कर सकते हो। तो आप ग्रीन में लेके जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे चेकआउट करोगे ग्रीन की तरफ चला गया है एंड मजेंटा की तरफ अगर हम जाना चाहते हैं तो वो मजेंटा वाला ऑप्शन भी हमें यहाँ पे मिल जाता है। अ, अगर हम और चीज़ों की बात करें तो हमारे पास यहाँ पे, अ, जेल है। जैसे जेल में आपके पास यहाँ देखेंगे तो one by four, one by two, three by four, तो उसके हिसाब से हमारी जो लाइट्स हैं वो चेंज हो जाएगी। प्लस टंगस्टन हो गया, डे लाइट हो गया, तो वो भी ऑप्शन हमें यहाँ, यहाँ पे मिल जाता है। आप एच एस आई चेंज करना चाहते हैं, लाइक कलर्स में जाना चाहते हैं तो वो कलर ऑप्शन भी मिल जाता है। तो येस, आपको यहाँ पे आर जी बी का सपोर्ट जो है वो भी मिल जाता है। एंड आप यहाँ पे चेकआउट करोगे जैसे हम कलर्स में जाना चाहते हैं तो वो कलर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड कलर्स में हमारे पास सारे वेरिएशंस मिल जाते हैं। थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी कलर्स जैसे मैंने आपको बताया जो होते हैं वो आपके यहाँ पे आपको सारे मिल जाते हैं। देन हमारे पास पिकर का भी ऑप्शन है जिसमें आप कलर को पिक करके आ, अपना जो भी कलर उसमें लेकर आना चाहते हैं मतलब आपको डेडिकेटेड कोई स्पेसिफिक कलर चाहिए तो उसको पिक करके भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी अगर मैं आऊँ इफेक्ट्स के अंदर तो इफेक्ट्स के अंदर हमें यहाँ पे लाइक आप देखोगे तो कॉप कार का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप देखोगे रेड ब्लू रेड ब्लू वाला ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल जाता है। जैसे पार्टी लाइट्स हो गई तो पार्टी लाइट्स के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। पार्टी लाइट्स में बेसिकली हमारी जो कलर्स हैं लाइट्स हैं वो आ, अपने आप चेंज होती रहती है। Then we have the paparazzi paparazzi basically आपका फ्लैश होता है। फ्लैश के अंदर हम यहाँ पे फ्रीक्वेंसी भी बढ़ा सकते हैं। मेरे को फ्लैशिंग थोड़ी ज़्यादा चाहिए मेरे को फ्लैशिंग थोड़ी सी कम चाहिए। तो जैसे आप देखोगे यहाँ पे फ्रीक्वेंसी हमने कम कर दी तो फ्लैशिंग थोड़ी सी कम हो गई। Uh, मैं केल्विन चाहता हूँ कि मेरे केल्विन थोड़े से चेंज हो जाए फ्लैश मेरे को अलग तरीके की चाहिए एकदम ब्राइट चाहिए तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। Then हमारे पास आ जाता है फायरवर्क्स एंड फायरवर्क्स में जैसे आप यहाँ पे चेकआउट करोगे वाइट आ गया वाइट में फायरवर्क्स ऐसे जाता है वह फटता है फिर वो ब्राइट होता है ऐसे करके आ रहा है। Then हमारे पास कलर ऑप्शन आ जाते हैं कलर में हम जा सकते हैं। तो कलर में क्या एक बारी फायरवर्क जाएगा फिर वो अलग अलग कलर्स जो है उसको छोड़ेगा। जैसे आप यहाँ पे अभी चेकआउट करोगे ये आएगा। तो जैसे ये कलर आया एंड आप देखोगे अलग अलग कलर्स के हिसाब से आ रहा है। Then we have the multi मतलब अलग अलग वेरिएशन व्हाइट एंड कलरफुल दोनों का कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। Then we have the party bulb option party bulb क्या है? थोड़ा थोड़ा ऐसे एकदम ब्राइट फिर ऐसे जैसे खराब बल्ब होता है उस तरीके से। Then we have the lightning and lightning में आपको कुछ इस तरीके का इफेक्ट मिल जाता है। लाइटनिंग की आप इफेक्ट देना चाहते हैं तो वो भी आप पर्टिकुलर इसी लाइट से दे सकते हैं। फ्रीक्वेंसी हम उसकी बढ़ा सकते हैं कि हमें कितनी ज़्यादा uh, जो लाइटनिंग का इफेक्ट है वो देना है। ब्राइटनेस कम तेज सब हम कर सकते हैं। Then we have the TV and TV में आपने देखा होगा कुछ इस तरीके के। Then we have the pulsating pulsating में आपको कुछ इस तरीके के इफेक्ट मिल जाते हैं। इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा सकते हैं मतलब ऐसे स्लो तेज ऐसे लाइट थोड़ी ज़्यादा एकदम येलो टोन हो जाएगी फिर वाइट टोन हो जाएगी फिर येलो टोन हो जाएगी फिर वाइट टोन हो जाएगी। Then we have the fire तो ये कुछ सारे इफेक्ट्स जो है वो हमें यहाँ पे इस लाइट के साथ जो है वो देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सो uh, जैसे मैंने बताया कि यार अगर आप पूरा का पूरा amaran का ही सेट इस्तेमाल कर रहे हैं तो सारी लाइटों को आप एक साल यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं जिसका ऑप्शन आपको uh, इसके एप्लीकेशन में ही मिल जाता है। तो हमने सारी की सारी लाइटें uh, जो है उनको यहाँ पे सिलेक्ट कर रखा है। तो मैं ऑल फिक्सचर्स के ऊपर जाता हूँ। एंड ऑल फिक्सचर्स में जैसे मेरे को लाइट चेंज करनी है अभी आप देखोगे अलग अलग कलर्स दिखा रहा है। मैं इसकी जो लाइट है उसको चेंज करके हम ले जाते हैं इसको 5600 कैल्विन पे। तो आप देखोगे पीछे की भी लाइट जो है वो हमारी यहाँ पे चेंज हो गई है। एंड ओवर एक्सपोज हो गया क्योंकि ये वाली लाइट अभी वाइट मारना शुरू हो गई, सामने वाली लाइट भी वाइट मारना शुरू हो गई। जैसे मैं इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी कम कर देता हूँ तो ये अब एक लुक जो है वो आपको मिलने वाली है। तो इंडिविजुअल लाइट है तो आप साथ के साथ कंट्रोल कर ही सकते हो। आप एक साथ अगर 10 लाइटें चला रहे हो, पाँच लाइटें चला रहे हो तो वो सारी की सारी लाइटें भी चेंज कर सकते हैं। इवन आप जैसे मैंने आपको बोला था आपके पास कलर ऑप्शंस भी हैं तो कलर में आप सारी लाइटों के एक साथ कलर्स चेंज कर सकते हो। तो इंडिविजुअल आपको पर्टिकुलर लाइट का इफेक्ट देना है तो वो आप कर ही सकते हो। साथ के साथ आप आ, एक साथ अगर सबका इस्तेमाल करना चाहते हो, सबको यूज में लेकर आना चाहते हो, तो वो भी आप सारी चीजें कर सकते हो। ओके गाइस, तो हमारी जो 300C है उसकी आपने पूरी की पूरी वर्किंग देखी। What do you guys think about the product यार? मतलब काफ़ी एफिशिएंट लाइट जो है वो आपको यहाँ पे मिलती है। एंड अगर आप सही में वीडियो शूट कर रहे हैं, जैसे यूट्यूब के लिए वीडियोस वगैरह कर रहे हैं, एंड अगर आप यहाँ पे दो ऐसी लाइट्स ले लेते हैं तो मेरे हिसाब से कोई भी इशू जो है वो आपको नहीं आने वाला। क्योंकि कई बार ऐसा होता है, कई बार सिचुएशंस ऐसी आ जाती हैं कि आपको इमरजेंसी में ज़्यादा लाइट की ज़रूरत पड़ती है, एंड यूजुअली लोग सिक्सटी वॉट्स हंड्रेड वॉट्स के ऊपर जाते हैं। तो मैं ये कहता हूँ, मैं, मेरा सजेशन ये रहता है कि आप एक बार इन्वेस्ट कर रहे हो तो ढंग की चीज़ के ऊपर इन्वेस्ट करो। पहली चीज़ ब्रांड के ऊपर इन्वेस्ट करो, जो कि काफ़ी बढ़िया यहाँ पे ब्रांड जो है वो आपको मिल जाता है। काफ़ी साइलेंट लाइट है एंड आवाज़ एक तो ज़्यादा नहीं आती, दूसरी चीज़ फ़ैन वगैरह कूलिंग सिस्टम जो है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे दे रखा है, तो लाइट ज़्यादा गर्म होती भी नहीं है, तो वो चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। तीसरी चीज़ कि ये 300 वॉट्स है तो एक ही बारी के आपकी इन्वेस्टमेंट है, तो आप इसको 100 वॉट्स भी इस्तेमाल कर सकते हो, 150 भी कर सकते हो, 200 भी कर सकते हो, मतलब ब्राइटनेस जो है वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो जैसे मैंने बोला कि एक ही बारी की अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो मेरे हिसाब से वो सबसे बढ़िया ऑप्शन जो है वो आपके लिए रहेगा। एंड uh, मेरे हिसाब से तो it's a very good product. So अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो मैं 150C and 300C दोनों का बाइंग लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे। बाकी अगर आप 150C की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आपको वो चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगी। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। मिलते हैं एक और ऐसी इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। Till then, take care, God bless, bye bye.
They call me a god.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure.